भोजपुरी अभिनेत्री आकांक्षा दुबे की मौत मामले का मुख्य आरोपी भोजपुरी गायक समर सिंह के खिलाफ बुधवार को फास्ट ट्रैक कोर्ट में सुनवाई हुई। तान्या गुप्ता की अदालत ने समर सिंह की पुलिस रिमांड मंजूर कर ली। तेरह अप्रैल की सुबह दस बजे से सत्रह अप्रैल की शाम पाँच बजे तक रिमांड मंजूर की गई है। और आपको बता दें कि इस बार की सुनवाई में आरोपी समर सिंह खुद कोर्ट नहीं गया था, बल्कि अदालत में समर सिंह जिला जेल से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए पेश हुआ था। और इसके पीछे का कारण ये था कि समर सिंह ने कोर्ट में एक अर्जी लगाई थी, जिसमें समर सिंह ने ये मांग किया था कि उसको कोर्ट जाने में डर लग रहा है, क्योंकि आरोपी समर सिंह जिस दिन पहली बार कोर्ट में पेशी के लिए गया था उस दिन से वो काफ़ी डरा सहमा हुआ है, क्योंकि वहाँ मौजूद भीड़ ने जैसे ही समर सिंह को देखा, समर सिंह पर लोग हमलावर हो गए थे और जैसे तैसे करके वहाँ मौजूद यूपी पुलिस ने कड़ी सुरक्षा के साथ समर सिंह को कोर्ट ले गई थी और उस दिन के बाद से ही समर सिंह खौफ में रह रहा है। समर सिंह का कहना है कि मैं जेल से ही वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए सुनवाई में शामिल रहूँगा, मैं कोर्ट आने से डर रहा हूँ और समर सिंह की इस अर्जी को अदालत द्वारा स्वीकार भी कर लिया जाता है। और बुधवार को समर सिंह की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए सुनवाई होती है। आपको एक बार फिर बता दें कि समर सिंह ने वर्चुअली पेशी के लिए कोर्ट में अपील दाखिल की थी, जिसे मंगलवार सुबह कोर्ट ने स्वीकार कर लिया था और प्रार्थना पत्र में समर सिंह ने बताया कि पिछले दिनों पेशी के दौरान आकांक्षा के समर्थकों ने हंगामा किया था, उसे मानसिक रूप से प्रताड़ित किया गया था और समर सिंह के अनुसार पेशी पर जाने के दौरान दोबारा से ये सब हो सकता है, इसलिए वो काफ़ी डर गया है, खौफ में जी रहा है, इसलिए वो कोर्ट नहीं जाना चाहता है। खैर, कोर्ट ने वर्चुअली पेशी की अनुमति समर सिंह को दे दी। आपको बता दें कि जब कोर्ट में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए आकांक्षा दुबे मौत मामले की दूसरी सुनवाई हो रही थी, उसके बाद से ही एक खबर सामने आई कि समर सिंह चार दिन सात घंटे पुलिस कस्टडी रिमांड में रहेगा। जी हाँ, भोजपुरी अभिनेत्री आकांक्षा दुबे को आत्महत्या के लिए उकसाने के आरोपी गायक समर सिंह की मुसीबतें बढ़ती दिख रही हैं। सिविल जज junior division fast track court द्वारा तान्या गुप्ता की अदालत ने बुधवार को समर सिंह की पुलिस कस्टडी रिमांड मंजूर कर ली है। तेरह अप्रैल यानी आज की सुबह दस बजे से सत्रह अप्रैल की शाम पाँच बजे तक की पुलिस कस्टडी रिमांड स्वीकृत हुई है। इसका मतलब यह है कि समर सिंह चार दिन सात घंटे पुलिस कस्टडी रिमांड में रहेगा। वहीं आपको ये भी बता दें कि भोजपुरी गायक समर सिंह का दोस्त संजय सिंह, जो कि आकांक्षा दुबे मौत मामले का मास्टरमाइंड बताया जा रहा था, उसको भी यूपी पुलिस ने बुधवार को पकड़ लिया है। पुलिस के अनुसार पुलिस ने वाराणसी के आजमगढ़ रोड पर गोईठहा अंडरपास रिंग रोड के पास से संजय सिंह को पकड़ा है। बता दें कि अभिनेत्री आकांक्षा दुबे को उकसाने में संजय सिंह का भी आरोप है। और संजय सिंह की गिरफ्तारी की जो वीडियो सामने आई है उसको देखकर तो लगता ही नहीं है कि यूपी पुलिस ने संजय सिंह को गिरफ़्तार किया है, क्योंकि संजय सिंह वीडियो में एकदम ठाठ और अकड़ से चलता हुआ दिखाई दे रहा है। उसके मुँह पर जरा सा भी सिकन और पछतावा नज़र नहीं आ रहा है। वीडियो देखकर लगता है कि इस पूरे घटना के मेन आरोपी संजय सिंह को पुलिस की मिलीभगत से पकड़ा गया है और ऐसे में कहीं ना कहीं मधु दुबे का वो आरोप सच साबित होता नज़र आ रहा है, जिसमें उन्होंने यूपी पुलिस पर यह आरोप लगाया था कि यूपी पुलिस ही समर सिंह को छुपाकर कहीं रखी थी और जब मैंने यूपी पुलिस पर समर सिंह और संजय सिंह की गिरफ्तारी का दबाव बनाया तो यूपी पुलिस दबाव व समर सिंह को गिरफ़्तार की।
और ऐसा ही लगता है सेम संजय सिंह की गिरफ्तारी में भी। खैर, हम आपको बता दें कि सारनाथ थाना की पुलिस ने समर सिंह की सात दिन की रिमांड अदालत में मांगी थी और ये रिमांड पुलिस को मिल भी गई है और पुलिस का कहना है कि समर सिंह का मोबाइल बरामद किया जाना ज़रूरी है। इसके अलावा समर के लखनऊ और मुंबई स्थित ऑफ़िस जाकर उसके और आकांक्षा दुबे के बीच हुए वित्तीय लेन देन यानी पैसे का जो भी लेन देन हुआ है, फ़िल्मों के करार संबंधी कागजात जो भी है वो सब बरामद किया जाएगा ताकि वहाँ से भी कुछ सबूत का पता चल सके। यूपी पुलिस का कहना है कि समर सिंह के जिस ठिकाने पर समर सिंह का इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस जैसे फ़ोन, लैपटॉप, मैकबुक या कोई भी ऐसा डॉक्यूमेंट जिसमें आकांक्षा दुबे और समर सिंह के बीच फ़िल्म एग्रीमेंट की बातचीत हुई हो या फिर ऐसी कोई भी चीज़ जिसे पुलिस बरामद करना चाहती है जिससे कोई पुख्ता सबूत मिल सके। इतना ही नहीं, यूपी पुलिस का कहना है कि यूपी पुलिस समर सिंह के लखनऊ वाले उस ऑफ़िस में भी जाएगी जिस ऑफ़िस में काम संजय सिंह देखता था, जैसे गाने का प्रमोशन करना या समर सिंह के किसी भी एल्बम का कोई काम संजय सिंह देखता था, पुलिस उस ऑफ़िस में भी जाएगी। इसके अलावा यूपी पुलिस मुंबई की गोरेगांव स्थित समर सिंह के उस स्टूडियो में भी जाएगी जहाँ से समर सिंह के गाने रिकॉर्ड किए जाते थे। वहाँ से कुछ भी ऐसे सबूत अगर हाथ लग, लग जाते हैं तो आकांक्षा दुबे मौत मामले का खुलासा अच्छे से हो सकता है और इस मामले को सुलझाया जा सकता है, क्योंकि आकांक्षा दुबे की मौत को आज लगभग 20 दिन होने को है, लेकिन आकांक्षा दुबे की मौत मात्र एक पहेली बनकर रह गई है। आकांक्षा दुबे की मौत के बाद जितनी सख्ती से इस मामले की जाँच नहीं हो रही है, उससे ज्यादा इस पूरे मामले में आरोप प्रत्यारोप का खेल हो रहा है और आकांक्षा दुबे की मौत अब एक अबूझ पहेली बनकर रह गई है। ऐसे में ये साबित करना मुश्किल लग रहा है कि इस पूरी घटना का आरोपी समर सिंह और संजय सिंह ही है। बाकी यूपी पुलिस की माने तो यूपी पुलिस संदीप सिंह को भी खोज रही है और उसको भी जल्द से जल्द दोबारा पूछताछ के लिए सारनाथ थाना बुलाया जाएगा। इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं ऐसे किसी नए वीडियो के साथ। तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।